कहते हैं खेल में सियासत और सियासत में खेल नहीं आना चाहिए ये दोनों एक दूसरे से कोसो दूर रहना चाहिए तब दोनों चीजे जो है वो पटरी पर चलती है लेकिन सच ये है कि खेल में सियासत और सियासी खेल दोनों कभी-कभी एक दूसरे के आपने सामने आ जाते है हमारे साथ ब्रिज भूशन शरंज सिंग जी मौजूद है पहला सवाल यही है क्योंकि आप सीधी बात करते हैं इसलिए बिना किसी लाग लपेटे के सवाल यही है क्यों लग रहा है कि ये साज़िश थी आंदोलन नहीं था जो विनेश फोगाड के जरिये किया गया या महिला पहलवानों के जरिए किया गया क्यों यeki बड़ी साज़िश इस वक्त आप को लग रही मैं देखे पूरी स्थिती तो उस दिन अस्पष्ट होगी जिस दिन नयाई पालिका का जड़्िमेंट आएगा लेकिन ब्रिजबूशन जी यही तो वो भी कह रहे हैं कि पहले दिन से की हमारे साथ हुआ है अत्याचार लेकिन इसे सियासी तोर पर अब चोला उड़ाया जा रहा है पर क् विनेश वोगाट ने जॉइन कर भी लिया है कॉंग्रेस तो वह आंदोलन नहीं था यह कोई तो एक बिना होगी जिस बिना पर कि क्या जो भी किसी पर अगर बड़ी राजनितिक हस्ती पर आरोप लगाएगा और अगर वो विरोधी पार्टी को जॉइन कर लेगा तो क्या कि तो साजिश हो जाएगा मैं एक है कि कि को है कि अपनी बात पर काये हूँ कि इस आंदोलन के मुख किरदार का नाम है गुपंदर अशप और क्योंकि इनके साथ कोई घटना नहीं घटी कोई घटना नहीं घटी है , तीन sniff आरोब मुझ पर लगाए गय इसलिए नाम नहीं ले रहा हूँ लेकिन तीनों आरोपों के समय हम दिली में नहीं है एक में हम सर्विया हैं दो घटना की दिनी प्लू लकनों में है एक घटना की तो है अब इन्होंने आरोप लगा दिया चार्शी लग गई उसको जेल ला है विनेश फुगाट अब कह रही है कि मैं महिलाओं की बेटियों की आवाज बनकर अब आऊंगी मजबूती बनूंगी मैं उनकी और दिखाऊंगी कि इनसाफ कैसे होता है उन्होंने काई कि अब और या लड़कियों की इज़त वो तब होती जब उनके साथ बत्तमीजी हो रही थी और उन्होंने पलट करके थपड़ मारा था वो कैसी पहलवान है कि उनके साथ बत्तमीजी हो रही है और एक दिवाल के बगल में दरवाजा बंद भी नहीं एक दिवाल के बगल में उसका पती बैटा हुआ है कत्यत पती उस में पती नहीं था उस में उनका फ्रेंट था पती बैठा हुआ है ऑब आपके साथ एक 65 साल का आदमी आप से बज्जमानी कर रहा है आपके साथ मतलब गलात हर्कत कर रहा है और ये वर्ड वाले हात उठे नहीं अगर ये वर्ड वाले हाथ उठ जाते उस दिन तब वो लड़कियों की इज़त होती है ये कहानी जूट है, मनगरंत है, इन्होंने लड़कियों को बजनाम किया है इनके साथ कोई घटना नहीं कटी है दीपेंदर हुड़ा कह रहे है, हमारी टीम ने उनसे बातशीत करी वो कह रहे है कि ब्रिजभूशन, शरण सिंग, अब जो कुछ भी कह रहे है न इससे हमारे वोट बढ़ जाएंगे, तो वो जितना कुछ कह रहे है कहने दीजिए पर आपको लगता है कि वोटो की सियासत से दूर ये देखना ज़रूरी है कि हकीकत क्या है मैं किसी से कुछ कहने नहीं गया, आप ही लोग मेरे पास आते हैं मैं किसी मेडिया के पास कहने नहीं गया, मैं किसी के पास नहीं गया कौन जॉइन कर रहा है कौन नहीं जॉइन कर रहा है मैंने कोई प्रेस कांटरंस नहीं गुलाई लेकिन आप ही लोग आते हैं सवाल करते हैं और जब सवाल करेंगे तो अपनी बात रखेंगे जब हम निर्दोस हैं हमारे खिलाब खडियंत किया गया जुठा खडियंत किया गया तो अपनी बात रखने का हक मुझे है और मैं रखूँगा वोट का फरक ना फरक है मेरी जिम्मेदारी नहीं है किसका वोट बढ़ता है किसका वोट गड़ता है हाँ इतना उन्होंने जरूर किया कि अब राजनियत में बेटियों को ले आए और अपनी बेटियों के इज़त के नाम पर मुकमंतरी पत्पाना चाहते हैं बेटियों को मैंने नहीं बदनाम किया है बदनाम अगर किसी नहीं किया है तो कांग्रेस पार्टी नहीं किया है दिपंदर हुड़ा वोपंदर हुड़ा नहीं किया है उन्होंने राजनीद में अगर आप कह रहे हैं कि कॉंग्रेस ने इस्तिमाल किया है विनेश फोगाट का या फिर पहलवानों का या फिर पहलवानों के जरिये ये कोई बड़ी साजिश की गई कि वो सियासी तोर पर फस गए उन्हें फसाया गया मतलब क्या मोहरा है देखिये अब कौन क्या हुआ मुए नहीं जानता मेरे साथ साजिस में अगरेस सांगल थी प्रिंका जी धरन्य पर आई ती उन्होंने समर्थन दिया था गहलोत आये थे राहुल जी ने समर्थन किया था आज भी वह समर्थन करते जा रहे हैं मैं पूछना चाहता हूं पूछना करता हूं पूछना करता है राइट पूरुस को है नहीं है संजोग से हम पूरुस भी है राइट है नहीं है यह राइट क्यों नहीं को जाता है लेकिन जब यार वो जूटे होंगे और क्यों जूटे होंगे? क्यों कि तीन घटना ये प्रमूख हैं एक घटना के समय मैं सर्विया में बैठा हूँ और दो घटना के समय मैं लखनव में हूँ आन कैमरा हूँ, आन रिकार्ड हूँ जब मैं दिल्ली में हूँ ही नहीं तो कैसे क्या साबित होगा और जिस दिन ये साबित होगा कि ये घटना गलब थी तो ये जो मैं डेर साल से जेल ला हूँ दो साल से जेल ला हूँ कई इस तर पर हमने आपको भावुग भी देखा है कई बार नाराजगी भी आई है कई बार गुसा भी आया है कई बहुत सारी चीजे सियासी और व्यक्ति तोर पर आया है पर आपको लगता है कि इसका खामयाजा क्या सियासी तोर पर आपको जेलना पड़ा है या फ़र पार् है कि अप मेरे छेतर में हैं कि कि इसी से पूछ लीजिए और यह नहीं अगल बगल की पांच लोग सभा में किसी से पूछ लीजिए है लोग मुझे सांसत देखना चाहते थे है कि अंध ने वन होता यह है कि जंता परिषान हो जाती है सब्सक्राइब कि जहां कि जनता चाहती थी कि वो मेरे यहां से सांसत बढ़ जाए और अभी मुझे सांसत के रूप में ही देखना चाहती थी अभी जब कहीं कहीं भूत पूर्व लिखते हैं लोग तो जनता कहती है कि इस से अच्छा ब्रजभूसन सी लिखा करिए भूत तो आज से आप लोग अभूत पूर्व लिखे भूत पूर्व मन लिखे तो तकलीद तो होती है लेकिन देखे मानो जीवन में कभी कभी ऐसी इस्तिती आती है कि अपने हाथ में कुछ नहीं रहता है और ऊपर वाले पर छोड़ना पड़ता है तो सुनव भरत भावी के लिए तो उसमें मेरा कोई रोल नहीं है और अब रहा सवाल राजनीत का तो है यह वही जो राम रच राखा जो इस्वर ने सोच रखा है वही होगा और हमारा मनोवल भी गिरा नहीं है चलिए आखरी सवाल आखरी सवाल यह है कि प्रस कॉंफरेंस विनेश फोगाड के ज कुलती हूँ यह अपनी बाद कहती हूँ नजर नहीं आई है यह सवाल तो है ही कि क्यों नहीं खोला वो जरूर बताइएगा लेकिन पूरा देश इसके साथ जरूर जानना चाहता है जब आयोग्य करार दे दिया गया था क्योंकि खिलाडी के तौर पर प्रधान मंत्री नर उनको दुख हुआ लेकिन मुझे खिलाडी के तौर मेरे बात सुरिए मुझे दुख नहीं हुआ क्यों दुख नहीं हुआ मैं आपके माध्यम से कुस्ति के हर आदमी से यह जानना चाहता हूं कि क्या कुस्ति के जो नियम है चाहे वर्ड लेबूर पर चाहे देश लेविल पर क्या कोई ऐसा नियम है कि एक खिलाडी एक दिन में दो बेट कटेगरी में ट्रायल दे नहीं है जो लोग नहीं जानते हैं उनको सानगुती को मुझे कोई सानगुती दी है हमारे कुस्ति का नियम है एक दिन में एक खिलाडी दो बेट कटेगरी में ट्रायल नहीं दे सक या दो बेट कटगरी में एक दिन में कुष्ती नहीं लड़ सकता इन्होंने दो बेट कटगरी में ट्राइल कैसे दिया और फिर इन्होंने ट्राइल दिया चार घंटे तक नियम यह है कि ट्राइल देने के बाद दो घंटे का समय दिया जाता है जिससे आप खाग पी करके कुछ रिकबरी कर लीजिए फिर आप कुष्ती मैदान पर मैट पर आ जाईए इन्होंने चार घंटे तक कुष्ती को बंधक बना करके रखा कुष्ती नहीं हो होगी पहले तिरपन किलोग्राम की कुष्ती होगी और तिरपन किलोग्राम की कुष्ती में दस जीरों से हार गई और तब ये पचास किलोग्राम के बेट कटिगरी में गई जिस समय ये पचास किलो बेट कटिगरी में गई थी इनको तिरपन किलो वजन दिखाना था प्रिकपन वाली बेट कटेगरी में भी लड़ी और चववन किलो वजन दिखा करके मतलब कागज में बावन दिखा करके यह पचास वाली में भी लड़ी पूरे सिस्टम को इन्होंने हाईजक कर लेकिन इनका बेट ठीक से नहीं लिया गया रेलेवे की अधिकारी थे सब अधिकारी इनके बंधत थे जो एड़ाग कमेटी ट्रायल करा रही थी वो बिल्कुल डरी थी सामी थी जो कुष्टी संग के दो लोग गए थे ट्रायल कराने के लिए उनको इन्होंने साब कह दिया कि जब तक ये बाहर नहीं जाएंगे हम कुष्टी नहीं शुरू परडरेशन के लोगों को बाहर कर दिया गया और ये अधाक कमीटी कतित अधाक कमीटी और रेलवे के अधिकारियों ने ट्रायल कराया उस समय इनका वजन इनका बावन होता तो ये कुष्टी लड़ सकती थी पचास में एक तो लड़ नहीं सकती थी लेकिन फिर भी इनका 24 किलो वजन था और फिर आप जा करके पता कर लिजिए अगर मेरी बात गलत है तो जो चाहिए वो सजा दे दिजिए छे एक का स्कोर था छे एक या पांच एक का स्कोर था हाप राओं तक सिवानी पवार उस दी जीत रही थी उसके बाद इन्हों ने हंगामा खड़ा किया और फिन हो हो करके रेलिवे के अधिकारियों ने इनको बिज़ेई खुशित कर दिया तो ये किसी का हक मार करके एक त था वही एक किलो इनके गले का फांस जा करके बना ये कमजोर खिलाडियों का हक मार करके गई इसलिए मुझे इन से कोई सांजबूती नहीं बस यही कहना चाहूंगी कि क्या सियासी सफर के लिए शुबकामना है क्योंकि चाहे सथा पक्षो या विरोधी पक्षो सियासी सफ करके लिए शुबकामना है जरूर देता है अब देंगे विनेश फुगाट को सियासी तरह कि शुबकामना है फिलाल नहीं है लेकिन इतना जरूर का जा सकता है कि ब्रेज भूशन शरन सिंग जी अपनी बात बेबाकी से रखते हैं बेखौफ होकर रखते हैं और विनेश फ